Jeff Bezos, Elon Musk, Bill Gates और मार्क जकरबर्ग के साथ ही साथ दुनिया के 17 बिलियनर्स का पैसा भी एक साथ मिलाया जाए तो फिर भी इनका मुकाबला दुबई की शाही खानदान से नहीं किया जा सकता। सऊदी की ये रॉयल फैमिली 1.4 ट्रिलियन डॉलर की मालिक है। सऊदी की रॉयल फैमिली को ज्यादातर इनका पैसा यहाँ से निकलने वाले Oil की वजह से मिला। Oil निकलने से पहले सऊदी अरब सिर्फ टूरिस्ट रिलीजियस प्लेस हुआ करता था। 1938 सऊदी के शेख के लिए वो टाइम था जब यहाँ की जमीन से पहली बार तेल निकाला गया। आज सऊदी अरब अमेरिका के बाद दूसरे नंबर का सबसे बड़ा Oil प्रोड्यूसर है, जो सिर्फ एक दिन में एक करोड़ बैरल से भी ज्यादा Oil प्रोड्यूस करता है और ये अपने निकाले हुए Oil को 85 कंट्रीज को सप्लाई करता है। स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी में हाल ही में एक रिसर्च की गई और उनकी रिसर्च के अंदर उन्होंने ये बताया कि जो क्रूड Oil हम डेढ़ सौ साल से यूज कर रहे हैं, आने वाले समय में हम उसे नहीं यूज कर सकते, क्योंकि अब वो आहिस्ता आहिस्ता खत्म होने लगा है। यानी कि जमीन के नीचे जो Oil रिसोर्सेस है, आने वाले वक्त में वो खत्म होने वाले हैं। स्टडी के अंदर ये बताया गया है कि साल दो हज़ार बावन तक जमीन के अंदर से Oil निकालना काफी ही मुश्किल हो जाएगा, या तो उसकी क्वांटिटी इतनी कम होगी कि उसकी प्रोसेसिंग ही नहीं की जा सकती। तो एक सवाल ये बनता है कि दो हज़ार बावन के बाद सऊदी अरब के लोग अपना गुजारा किस तरह करेंगे। ये समझते हैं कि अगर उनका गुजारा हो भी जाए, मगर इनकी जो लग्जरियस लाइफस्टाइल है ये उसे किस तरह से मेंटेन करेंगे। करंट के सऊदी किंग सलमान ने खुद का ऐसा माइंडसेट बना लिया है कि सऊदी अरब को Oil पर डिपेंडेंट नहीं रखना है। जिस तरह दुबई के अंदर वेस्टर्न टूरिज्म को काफी प्रमोट किया जाता है, उसी तरह सऊदी में भी ये किया जा रहा है। और यहाँ पर एक ऐसी सिटी का प्रोजेक्ट लॉन्च किया गया है जो कि दुबई से भी ज्यादा एडवांस होगी। दुनिया में कहीं भी जब कोई सिटी बनाई जाती है तो वो एक जगह से शुरू होकर आहिस्ता आहिस्ता फैलने लगती है, लेकिन यहाँ पर इस तरह का काम नहीं होगा। यहाँ पे एक स्ट्रेट लाइन में एक सिटी बनाई जाएगी और ये स्ट्रेट लाइन पाँच दस किलोमीटर नहीं बल्कि 170 किलोमीटर लंबी होगी। इस सिटी का नाम neom रखा गया है। कहा जाता है कि आने वाले वक्त में सऊदी के हालात को बदलने में इस सिटी का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होगा। मोहम्मद बिन सलमान, जो कि मोहम्मद बिन अब्दुल अजीज के बेटे हैं, कहा जाता है कि ये अनऑफिशियली पूरी सऊदी अरब को चला रहे हैं। इन्हीं के मास्टर प्लान के अंदर ये चीज है कि 2030 तक सऊदी को Oil डिपेंडेंस से बिल्कुल हटा दिया जाएगा। neom को सऊदी अरब के तबूक में बनाया जाएगा, जहां पर गवर्नमेंट ने इस सिटी को बनाने के लिए एक स्पेशल जोन को अलॉट किया है। इसका एक साइड पर गल्फ ऑफ अकाबा है और दूसरे साइड पर रेड सी है, जबकि इस सिटी के सिर्फ पाँच किलोमीटर पे ही दूर शर्म अल शेख है, जो कि खुद एक बहुत बेहतरीन टूरिस्ट प्लेस है, जो कि इजिप्ट के अंदर आता है। दोनों कंट्रीज के लीडर का प्लान ये है कि इजिप्ट और सऊदी अरब की इन दो सिटीज को एक ब्रिज से कनेक्ट किया जाएगा। उनका मानना ऐसा है कि दोनों कंट्रीज को इससे टूरिज्म में काफी फायदा होगा और इसी वजह से इसराइल को बाईपास करके एक कनेक्शन भी बनाया जा सकता है। सऊदी किंग का ऐसा कहना है कि ये दुनिया की पहली ऐसी सिटी होगी जो कि दुनिया के अंदर रेवोल्यूशन लेकर आएगी। ये सिटी को तीन लेयर में बनाया जाएगा। इसके अंदर ग्राउंड लेवल पर ना ही कोई गाड़ियां चलेगी, ना ही यहाँ पर कोई रोड होगा।
इस लेवल को फुली नेचर लवर बनाया गया है, यानी कि यहाँ पर कोई गाड़ियाँ और कोई भी पॉल्यूशन नहीं होगा, जहाँ पे सिर्फ पैदल चलने वाले लोग होंगे। दूसरी लेयर को सर्विस लेयर का नाम दिया गया है। यहाँ पे सभी टाइप के शॉप, ऑफिसेज और मॉल्स होंगे। यहाँ पर हाई टेक्नोलॉजी के रोड्स बनाए जाएंगे, जहाँ पर गाड़ियाँ भी चलेगी। इसका तीसरा और आखिरी लेयर यहाँ की बैकबोन होगा, क्योंकि यहाँ पर जो ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम बनाया जाएगा वो बहुत ही फास्ट होगा। कहा जाता है कि यहाँ का ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम 170 किलोमीटर लंबे इस टनल के एक सिरे से दूसरे सिरे तक पहुँचाने के लिए सिर्फ 20 मिनट का समय लगाएगा। इस neom city के अंदर जो भी इंडस्ट्रीज होगी, जो भी शॉप्स होगी या जो भी एनर्जी का यूज किया जाएगा वो सभी रिन्यूएबल होगी। कहा जाता है कि रेड सी के पास इस neom city का हिस्सा साढ़े चार हजार फीट ऊपर से भी गुजरेगा और सऊदी हुकूमत ने इस हिस्से को ट्रोजेना का नाम दिया है। इस प्रोजेक्ट को बनाने के लिए किसी भी पहाड़ को नहीं काटा जाएगा, बल्कि उसकी खूबसूरती को बरकरार रखते हुए इसके ऊपर ही इस सिटी को बनाया जाएगा। यहाँ पर एक vertical village, outdoor ski resort, mountain to mountain transport system, health and luxury hotel, सब, सभी चीजों को काफी ही ध्यान में रखकर बनाया जाएगा। इसकी ज्योग्राफिकल लोकेशन को कुछ इस तरह से बनाया गया है कि दुनिया की 40% पॉपुलेशन यहाँ पे सिर्फ 4 घंटे में पहुंच सकती है। सऊदी प्रिंस का टारगेट है कि यहाँ 2052 तक 1 अरब लोगों को टारगेट किया जाए। सऊदी अरब ने neom city के लिए 500 बिलियन डॉलर का खर्च बताया है। आज के टाइम पर इस प्रोजेक्ट की शुरुआत भी हो चुकी है। सबसे पहले यहाँ पे 1000 एकड़ की जगह को साफ करके यहाँ पे आलीशान पैलेस और लग्जरी स्वीट्स बनाए गए हैं, जहाँ पे प्राइवेट गोल्फ कोर्स से लेकर प्राइवेट आइलैंड तक मौजूद है और ये सभी चीज सऊदी की रॉयल फैमिलीज के लिए बनाई गई है। इस जगह को नियोम पैलेस का नाम दिया गया है। neom city में पहले ही एक एयरपोर्ट बना दिया गया है जो कि 2019 से ही चालू कर दिया गया था, लेकिन आज करंट के टाइम पर ये वर्कर्स और दूसरे इंजीनियर्स को रियाद से नियोम तक का लाने का काम करता है। इस neom city को बनाने के लिए गवर्नमेंट के सामने एक बहुत बड़ा चैलेंज भी है। उनका ये कहना है कि हम इस पूरे शहर को रिन्यूएबल एनर्जी से बनाएंगे। तो अब जाहिर सी बात है, यहाँ पर जो समंदर से पानी निकाल कर उसे फिल्टर किया जाता है, उसके अंदर जो तेल या उसके अंदर जो एनर्जी लगती है उसे किस तरह से बनाया जाएगा या उसे किस तरह यूज में लिया जाएगा, क्योंकि ये हम सब जानते हैं कि सऊदी अरब में फ्रेश वाटर की कोई भी रिवर नहीं है। नियोम में फ्रेश वाटर को लाने के लिए एक नया मेथड लाया गया है। यहाँ पे एक बहुत बड़ा ग्लोब तैयार किया जा रहा है जिसे सी वाटर से भर दिया जाएगा और यहाँ पे सोलार मिरर के थ्रू इस पानी को गर्म किया जाएगा और जब पानी गर्म होकर सोलार वेपर्स के अंदर कन्वर्ट होगा तो फिर इस पानी को पाइप्स के जरिए बाहर निकाल लिया जाएगा। नियोम के वाटर रिसोर्सेज के सीईओ का ऐसा मानना है कि इस मेथड से हर रोज 5 करोड़ लीटर पानी निकाला जा सकता है। अगर सऊदी अरब की ज्योग्राफी देखी जाए तो ये एरिया गर्म होता है और यहाँ पर हवा ज़्यादा तेज नहीं चलती, इस वजह से यहाँ पर एनर्जी के लिए बड़े-बड़े विंड टरबाइंस लगाए जाएंगे। दुनिया में पहली बार ultra high speed train neom city के अंदर ही चलाई जाएगी। ये दुनिया की सबसे हाई स्पीड ट्रेन चार सौ किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से ट्रैवल करेगी, यानी कि सिर्फ 20 मिनट के अंदर यह लाइन सिटी के एक कोने से दूसरे कोने तक आपको पहुंचा देगी। ये जिस टनल के अंदर चलेगी वहां पे हैवी मैग्नेट्स लगे होंगे जो कि इलेक्ट्रिसिटी की वजह से मैग्नेटिक फोर्स जनरेट करके ट्रेन को आगे या पीछे करने का काम करेंगे। स्टार्टिंग में ये ट्रेन व्हील्स पर ही चलेगी, लेकिन जैसे ही एक बार ये स्पीड पकड़ लेगी इसके टायर जमीन से चार इंच ऊपर हो जाएंगे और ये मैग्नेटिक फोर्स पर तैरती हुई ट्रेन अब इलेक्ट्रिसिटी के बेस पर चलेगी। अब देखना ये होगा कि क्या इतना बड़ा प्रोजेक्ट जल्द बनकर कामयाब होता है या नहीं, और क्या सऊदी गवर्नमेंट अपने वेस्टर्न टूरिज्म में कामयाब हो पाती है या नहीं। दोस्तों, आपकी इस पर क्या राय है हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। सब्सक्राइब करें the fact unzippers को, प्रेस करें बेल आइकन ताकि आने वाले न्यू एंड लेटेस्ट वीडियो के अपडेट्स आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिल सके। Thank you for watching this video.